सब्सक्राइब करें चैनल को और साथ में बेल आइकन को भी लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए। हाय गाइस, मैं हूं Jatin Patel, online tricks and offers में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस video में हम लोग देखेंगे आप Application को डायरेक्टली मेमोरी कार्ड पे move कैसे कर सकते हैं। हाँ दोस्तों, Application को आप डायरेक्टली मेमोरी कार्ड पे move कैसे कर सकते हो। दोस्तों, आपको कभी आपके फ़ोन में ऐसा होता है कि आपका स्टोरेज फुल हो जाता है, इसकी वजह से आपका फ़ोन स्लो होने लगता है, हैंग होने लगता है, सिस्टम मेमोरी फुल हो जाती है, आपको ऊपर नोटिफिकेशन आ जाती है, तो उसका सॉल्यूशन मैं आज आप आज के video में आपको बताने वाला हूँ। Application को हम डायरेक्टली move करेंगे मेमोरी कार्ड पे। तो फ्रेंड्स, हम लोग को यहाँ पे समय नहीं गवाते, video स्टार्ट करना चाहेंगे। Application के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहाँ से Application को डाउनलोड कर लीजिएगा। हम लोग सीधे Application को ओपन करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे मैं Application ओपन करूँगा, app manager move to SD, उसको ओपन करूँगा। तो दोस्तों, इस तरह से Application ओपन होगी। तो यहाँ पे तीन ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं, मूवेबल, ऑन sd card और फ़ोन ओनली। तो दोस्तों, यहाँ पे जो मूवेबल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, वहाँ पे आपको जो Application जो Play Store से डाउनलोड करते हैं वो सीधे यहाँ से मेमोरी कार्ड पे move कर सकते हैं, उसका ऑप्शन यहाँ पे आपको मिलेगा। और जो Application पहले से मूवेबल है वो आपको यहाँ पे मिलेगी ऑन sd card पे। और फ़ोन में जो अभी Application है जो move हो सकती है वो Application आपको यहाँ पे मिलेगी। तो दोस्तों, हम लोग यहाँ पे पहले कोई भी एक Application को move करेंगे, आपको बताएंगे। तो यहाँ पे हम लोग यहाँ पे जेंडर को move करना चाहेंगे, तो यहाँ पे जेंडर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा move App. तो दोस्तों, आपको यहाँ पे move App पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको स्टोरेज में जाना है। स्टोरेज में जाने के बाद आपको यहाँ पे स्टोरेज यूज़ पे जाना है, वहाँ पे चेंज लिखा रहेगा, वहाँ पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे दो ऑप्शन आएंगे, इंटरनल स्टोरेज और SD card. तो आपको यहाँ पे SD card पे क्लिक करना है और यहाँ पे move करना है। तो move करने में थोड़ा टाइम जाएगा, तो आपको उसके लिए थोड़ा वेट करना पड़ेगा। तो दोस्तों, हमारी Application यहाँ पे move हो चुकी है, हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे sd card में Application move हो चुके हैं। इस तरह से आप अपनी सभी एप्लीकेशंस जो Play Store से डाउनलोड करते हो उस Application को आप move कर सकते हो मेमोरी कार्ड पे, यानी आपका स्टोरेज, फ़ोन स्टोरेज फुल नहीं होगा, उसकी कोई दिक्कत नहीं होगी, हैंग होने का कोई चांसेस नहीं रहेगा और आपके वो फ़ोन मेमोरी जितना फ्री रहेगा उतना आपका फ़ोन फास्ट और स्मूथ चलेगा। यहाँ पे आप सभी Application को move कर सकते हो मेमोरी कार्ड पे जो आप Play Store से डाउनलोड करते हो। आपको यहाँ पे ऑप्शन में चलते हैं तो आपको यहाँ पे हाइड apps, move apps का भी ऑप्शन आएगा। जो आपके फ़ोन के अंदर हाइड Application है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो, जो आप हिडन Application है इसके अंदर, तो यहाँ पे वो, वो भी देख सकते हो, उसको भी आप move कर सकते हो मेमोरी कार्ड पे। और यहाँ पे ऐप मैनेजर में जाएंगे तो आपको यहाँ पे जितनी अभी आपकी फ़ोन की मेमोरी पे जो यूज़ होती है एप्लीकेशंस उसका पूरा लिस्ट दिखाई देगा आपको। यहाँ पे आपके फ़ोन की सारी जो फ़ोन सिस्टम की Application है या फिर मेमोरी कार्ड की Application जो आपने डाउनलोड की वो भी आपको यहाँ पे दिखाई देगा।
और यहाँ पे जो move apps का ऑप्शन है जो आप move कर सकते हो उसका लिस्ट यहाँ पे अलग दिखाई देगा। और यहाँ पे आपको कैच फाइल क्लियर का भी एक ऑप्शन मिलता है। यहाँ से आपको जो स्टोरेज में कैच फाइल जो बनती है उसको यहाँ से डायरेक्टली आप क्लियर कैच करके भी उसको क्लीन कर सकते हो। जो टेम्पररी फाइल रहती है यहाँ पे आपको ऐप मैनेजर ऑन करना पड़ेगा, परमिशन देनी पड़ेगी। वो ऑन करने के बाद आपको यहाँ पे वापस जाना है। यहाँ पे कैच का ऑप्शन आएगा आपको यहाँ पे क्लियर क्लियर कैच का, जो टेम्पररी बेस फाइल बनती है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे आपकी फाइल जो कैच क्लियर कैच हो चुकी है यहाँ पे। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप कोई भी application third party application move कर सकते हो मेमोरी कार्ड पे आसानी से और आपको स्टोरेज का कोई दिक्कत नहीं रहेगी। तो फ्रेंड्स आपको video पसंद आए तो प्लीज़ video को ज़रूर शेयर करें, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए।